हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, तो मैं आज आप लोग के लिए अट्ठारह रुपए का स्टॉक लेके आया हूँ जो कि बैंकिंग सेक्टर से बिलोंग करता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो बहुत अच्छा Q3 का रिजल्ट इन लोगों ने डिक्लेयर किया है। तो चलिए देखते हैं क्या ये अभी MULTIBAGGER रिटर्न प्रोवाइड कर सकता है या क्या चीज़ें हो सकती हैं। चलिए देखते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें मुझे पॉजिटिव लगी इसलिए मैं आप लोग के लिए कवर कर रहा हूँ। वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले एक रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह से कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों से मिस ना हो। ठीक है, चलिए देखते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। एक disclaimer, this video is only for knowledge and education purpose. Stock market investment knowledge, तो कोई भी इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिए, अपनी खुद की रिसर्च कीजिए, उसके बाद ही करना चाहिए। फ्रेंड्स, तो पहले मैं आप लोगों को सीधा रिजल्ट की तरफ ही ले चलता हूँ। कंपनी का नाम भी, बैंक का नाम भी बता देता हूँ। बैंक का नाम है धनलक्ष्मी बैंक। इन्होंने Q3 का रिजल्ट डिक्लेयर किया अपना, और देखिए किस तरीके का शानदार इन लोगों ने प्रॉफिट यहाँ पे डिक्लेयर किया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे देखिए ज़रा नज़र डालिए, ये जो टोटल इंटरेस्ट अर्न, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर है तो इंटरेस्ट अर्न में ही इनका रेवेन्यू होता है। ठीक है, तो अगर ये देखिएगा और टोटल इनकम अगर इनका देखिएगा वगैरह ये सारा कुछ देखने के बाद, तो ये इन्होंने जो टोटल इनकम किया है, एक सेकेंड मैं आप लोग को बता देता हूँ, ये रुपीज़ लैक्स में है। ठीक है, तो 312 करोड़ यहाँ दिख रहा है। ठीक है, इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में दो सौ पिचासी करोड़ का इनकम था, पिछले साल सेम क्वार्टर में 269 करोड़ का इनकम था। अब जब इनका सारा एक्सपेंडिचर वगैरह हम लोग जब देखते हैं तो टोटल एक्सपेंडिचर देखिए कितना है, ये है दो सौ सत्तावन करोड़, पिछले क्वार्टर में दो सौ उनचास करोड़ और पिछले साल सेम क्वार्टर में 240 करोड़। तो ये जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये निकल के आ रहा है फ्रेंड्स, ये निकल के आया कितना, चौवन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में पैंतीस करोड़, उससे पहले अट्ठाईस करोड़। अब ये देखिए ज़रा नेट प्रॉफिट एंड लॉस, अगर आप सारा टैक्स एक्सपेंसेस हटाते तो कितना है, बाईस करोड़। ठीक है, इस बार इन्होंने 22 करोड़ किया, पिछले क्वार्टर में इन्होंने किया था करीब 16 करोड़। ठीक है, 15.89 तो 16 करोड़, और पिछले साल से क्वार्टर 2 करोड़, तो 2 करोड़ से 22 करोड़, 2 करोड़ से 22 करोड़, तो ये जो जंप है फ्रेंड टेन एक्स हो गया है इनका नेट प्रॉफिट। ठीक है, तो ये बहुत ज़बरदस्त जंप है, बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट डिक्लेयर किया है धनलक्ष्मी बैंक ने। अब चलिए एक बार इसके ना फाइनेंशियल्स भी हम लोग देख लेते हैं, तो वहाँ से आप लोग को और आइडिया हो जाएगा कि क्या चीज़ें हो रही हैं स्टॉक के अंदर। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये है धनलक्ष्मी बैंक। देखिए आज भी जो स्टॉक है 4.31% का स्टॉक ने हाई बनाया है। अब यहाँ देखिए नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स की अगर बात करें हम लोग यहाँ पे, ठीक है, तो ज़्यादा नहीं है, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स सिर्फ 25 करोड़ के आसपास है। तो ये देखिए एक और पॉजिटिव बात। अब यहाँ देखिए 26.4 का हाई बनाया था, 10.5 का लो, तो हाई और लो के बीच में है स्टॉक भी। देखिए स्टॉक फिलहाल एक अच्छे रेट में ट्रेड कर रहा है। आर ओ सी आर ओ की बात करें तो 4% का R O C R O E. Book value देखिए 35.6, तो बुक वैल्यू से स्टॉक जो है नीचे ट्रेड कर रहा है। ठीक है, इंट्रिंसिक वैल्यू से भी स्टॉक जो है नीचे ट्रेड कर रहा है फिलहाल। यहाँ मुझे लगता है अभी फर्दर अपडेशन होना है तो चीज़ें बिल्कुल और अच्छी निकल के आएंगी। रिजर्व देखिए 647 करोड़ और डेट है 12,000 करोड़ का। तो फ्रेंड्स ये जो बैंकिंग सेक्टर में जो डेट होता है नॉर्मली ये लेंड करने के लिए होता है फर्दर आगे, तो यहीं से इनका इनकम जनरेट होता है। तो डेट होना कोई गलत नहीं है बैंकिंग सेक्टर में, ये मुझे लगता है एक अच्छी चीज़ है। अब यहाँ पे देखिए किस तरीके से स्टॉक ने काफ़ी टाइम एक कंसोलिडेट हुआ, फिर उसके बाद एक हाई बनाया बहुत ज़बरदस्त और फिर वहाँ से एक डिप आया। तो यहाँ देखिए अपने जो डिप आने के बाद यहाँ पे एक रिकवरी मोड पे यहाँ पे फिर से एक रिवर्सल की जैसा प्रतीत हो रहा है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे एक अच्छा मौका बन सकता है। ठीक है, अट्ठारह रुपये का स्टॉक है धनलक्ष्मी बैंक। अब यहाँ पे देखिए जो रेवेन्यू की बात करें तो करीब 300 करोड़ का रेवेन्यू यहाँ पे है। अगर इंटरेस्ट को देखें और एक्सपेंसेस को देखें तो ये जो चीज़ें हैं बिल्कुल नेगेटिव हो जाती। पर जो मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो बोरोइंग्स बहुत ज़्यादा है उसको फर्दर ये लैंड करते तो वहाँ से इनको इनकम जनरेट होता है। तो मेन इनकम यहाँ पे दिख रहा है, ये देखिए सत्तर सत्तर करोड़ का इनकम, ये छत्तीस करोड़ तेईस करोड़ का इनकम। तो इस वजह से चीज़ें निकल के आ रही हैं। ये देखिए जो नेट प्रॉफिट है वो कितना निकल के आया, दो करोड़ तेईस करोड़ माइनस ट्वेंटी सिक्स था, यहाँ सोलह करोड़, यहाँ बाईस करोड़। तो पिछले दो क्वार्टर से बहुत ज़बरदस्त तरीके से यहाँ नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है। ईयरली में आ जाते हैं, ईयरली में देखिए जो बिजनेस है हज़ार करोड़ का बिजनेस, फ्री इक्विटी शेयर्स को नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स को फ्रेंड बिल्कुल ध्यान में रखिएगा यहाँ, ठीक है। तो जो यहाँ पे निकल के आया, यहाँ पे चीज़ें नेगेटिव थे बिल्कुल, वहाँ से देखिए फिर से रिकवरी मोड में सैंतीस करोड़, छत्तीस करोड़, पैंतीस करोड़। अब ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये कंपनी की बात करें तो देखिए सिर्फ पच्चीस करोड़ के आसपास के टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं। तो यहाँ पे आगे हम लोग और चीज़ देखेंगे कि आगे और क्या पॉजिटिव चीज़ है, ठीक है। तो रिजर्व की बात करें फ्रेंड्स, तो रिजर्व जो है लगातार बढ़ रहे हैं। बोरोइंग्स का मैंने आप लोग को बता दिया बोरोइंग्स का क्या रीज़न है। अब यहाँ पे ज़रा देखिए आप लोग, एफ आईज, एफ आईज ग्यारह परसेंट की होल्डिंग, थोड़ी सी डी आईज यहाँ पे आ रही है। एफ आईज की होल्डिंग बहुत कम नहीं हुआ है फ्रेंड्स, ग्यारह परसेंट की होल्डिंग थी, थोड़ी बहुत यहाँ पे प्रॉफिट बुक हुई है एक क्वार्टर में, पर मैं नहीं कहूँगा कि कुछ ज़्यादा हुई है कि इलेवन पॉइंट फोर थ्री से इलेवन पॉइंट सिक्स टू से टेन पॉइंट एट फोर, ये तो ग्यारह के आसपास ही है, ठीक है। अब यहाँ देखिए पब्लिक के पास eighty nine point zero seven percent है, लेकिन देखिए कुछ बड़े लोगों के पास करीब करीब चालीस परसेंट का स्टॉक, चालीस परसेंट का स्टॉक बड़े लोगों के पास, तो आम जनता के पास यहाँ पे दस परसेंट, ग्यारह परसेंट यहाँ हो गए, तो आम जनता के पास उनचास परसेंट का स्टॉक या फिर पचास परसेंट का स्टॉक आम जनता के पास, ठीक है, मतलब बारह करोड़ शेयर। अब देखिए बैंकिंग सेक्टर जो ऐसा सेक्टर है फ्रेंड्स, जहाँ पे अगर इस रेट में चीज़ें कुछ मिले अट्ठारह रुपये के भाव में, और उसके बाद वहाँ पे अगर आप लोग को इस तरीके से ग्रोथ नज़र आए, तो मुझे लगता है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है बैंकिंग सेक्टर में, ठीक है। तो मुझे लगता है बहुत बढ़िया प्रॉफिट डिक्लेयर किया, दो करोड़ से सीधा बाईस करोड़ का जंप है। तो पर यहाँ पे एक तेज़ी ऑलरेडी आई थी फ्रेंड्स, तो अगर आप लोग का लॉन्ग टर्म का टारगेट है तो आप लोग बिल्कुल यहाँ पे पार्ट वाइज पोजीशन बनाने का प्लान कर सकते हैं। और जिस तरह के जिस तरीके का रिजल्ट डिक्लेयर किया, देखिए यहाँ पे तेज़ी है हम लोग को देखने मिली और स्टॉक अभी गिरा ही था, तो मुझे लगता है थोड़ा बहुत यहाँ पे रिवर्सल आना चाहिए, ठीक है। पर लॉन्ग टर्म का टारगेट रखें तो मुझे लगता है कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स ये था धनलक्ष्मी बैंक, एक अट्ठारह रुपये का स्टॉक जो कि बैंकिंग सेक्टर से बिलोंग करता है, बहुत बढ़िया रिजल्ट डिक्लेयर किया। तो अगर आप लोगों को मेरी बातें अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, प्लीज़ लाइक करिए, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह से स्टॉक्स की इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को रेगुलरली प्रोवाइड करता रहूँ। Thank you so much for watching this video, thank you so much.